जिस तरह से दाने दाने पर लिखा होता है खाने वाली का नाम उसी तरह से मूवी मूवी पर लिखा होता है उसके जरिये नाम कमाने वाली का नाम So, Bollywood ने एक बहुत बड़ी मूवी बनने वाली थी जिस पर अजय देवन का नाम हो सकता था कमाने कर लेकर बट उस पर दाने का नाम आ गया बॉबी देवल का तो कौन सी मूवी जिस पर अजय देवन बॉबी देवल की बीच में होने वाली थी टकरार और किस तरह से परकास जाने बॉबी देवल के खाते में डाल दिया अजय देवन की किस्मत इन सारे सवालों के जब आप जानेंगे इस वीडियो में उससे पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन जरूब प्रेस कीजिएगा ताकि हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें तो बात करते हैं हमारे टाइटल सत्संग की और इसके बावी देवल के साथ प्रकास जा के क्रोस कनेक्शन की अच्चुली बात साल 2017 की है जब आजादेगुन के साथ प्रकास जा एक मोवी बनाने का प्लान कर चुके थे नाम था सत्संग मोवी एक धारमिक शटायर होने वाली थी और अजय देगुन के साथ प्रकाज जागी जुगलविंदी की एक बहुत बड़ी मूवी बनने वाली थी विकॉज 2017 से पहले वो राजनीती में काम कर चुके थे और उससे पहले वो गंगा जल अपरण में भी बहुत ब्लागबॉस्टर हिट मूवी देने की कॉम्बो जोड़ी बन चुके थे ऐसे में जब प्रकाज जाने साथ संग और आजनीती टू दो फिल्म में एनाउंस की तो पहले डिसाइड हुआ था साथ संग टू बनेगी समय को कुछ और मंद्यू होता और अजय देगुन की किस्मत का साथ संग बाबा के आस्रम में होने वाला था और इसी तरह उनकी साथ संग जो है बाब इदल के आस्रम में कनवर्ट हुए practically जब सास्नंग कि suit in start टार्ट होने वाली थी तब प्रकात जा गंगजाल two को complete करने में लगे थे और अज़े देगुन के पास जो डेट्स थी वो उनके काम की नहीं थी जब टाइमाया तब अज़े अपनी फिल्मों बीजी होगया खासतो हो रोईस सेर्टी की साथ गोलमार फ्रेंचाइजी सेंगम को लेकर बहुत जादा इंगेज हो गया तो ससंग बहुत टैम तक पोश्टमन होती रही और उस स्क्रिप्ट पर प्रकाश जा ने काफी टैम तक काम किया उसके बाद अचानक से इंडिया में OTT का उदय हो गया और नेर्फिक्स ने सेक्रेट गेम्स की बाद पूरी तरह से इंटर्टेन्मेंट का फेस चेंद कर दिया अब बड़े बड़े एक्टर डिरेक्टर OTT पर जा रहे थे ऐसे में प्रकाश जा को आडिया आया कि जब तक वो अजया का वेट करेंगे उनकी डेट्स का तब तक तो सब्जेक्ट बहुत पुराना हो जाएगा उसी तुना भारत के बहुत सारे बावा आशाराम से लेकर गुरूराम रहीम तक सब के सब अपने काली करतों तक वज़े से मीडिया और पुलिस के निशाने पर आ चुके थे ऐसे में प्रकाश जाने सुचा क्यों न ये सही टाइम में सतस्तंग के टॉपिक को बुनाने का बिकॉज सस्तंग में देश में अध्यात्मे नम पर होने वाले काले धंदे की सच्चा ही दिखाने थी और बताना थक कैसे इस धंदे से देश की जनता को गुम्राह किया जाता है ऐसे में जब हालिया आसाराम बाबा की और बहुत सारे बाबाओं की गरपतारी हुई तो प्रकाश जाने इस मुवी को वेब सेरी में कनवर्ट करने का दिमाग लगाया और उस वक्त बावी देवल को आसरम के तोर पर सस्तंग की स्क्रिप्ट सुना दी जैसे ही बावी देवल ने आसरम के लिए हां कर दिया सस्तंग बन गई आसरम और आज़े देवल के लिए वो स्क्रिप्ट जो बहुत टाम से वेट कर ली थी होगई खत्म तो बावी देवल की किस्मों के सितारा बुलंद हो गया आसरम से और अज़े देवन को एक अच्छी मूवी हां से निकल गई हालंकि जो कहानी जो कॉंसेप्ट है वेब सीरीज के तोर पर बहले कनवर्ट हो चुका है और आसरम के चौते सीजन का टीजर भी लॉंच हो चुका है हॉलीवड में वेश्टन में बहुत बनती हैं जैसे कि मारवल्स की बहुत रिफिलमे हैं जो की वेब सीरीज के तोर प스իलमों के तौरपर भी ऐसे में प्रकाश या आज भी चाहें तो आज़े के साथ सर्थासंग बना सकते हैं सब्जेक्ट बहुत मौजू है और इस सब्जेक्ट को लेकर आजे देगुन के ट्रीटमेंट बिल्कुल डिफरेंट होगा तो बाबाओं की काली कर्तूत और आश्रम का काला धंदा अगर सस्तंग में सामने आएगा तो ब्लॉकबस्टर कॉम्बनेशन बिल्कुल फिक्स है त और फिर प्रकास जया अपनी सारी कहानी आश्रम में पहले ही एक्स्प्लोर कर चुके हैं